ओम शांति। आज 14 अप्रैल 2023 हम सुन रहे हैं साकार Hindi Murli आज के महावाक्य। इस महावाक्य में बाबा बोले, मीठे बच्चे, मम्मा बाबा समान सर्विस करने के लिए बुद्धि को शतप्रधान बनाओ। शतप्रधान बुद्धि वाली ही धारणा कर दूसरों को करा सकते हैं। प्रश्न, ऊंचे ऊंचा पुरुषार्थ कौन सा है जो अभी तुम बच्चे कर रहे हो? उत्तर, माता पिता के तख्त को जीतना, यो है ऊंचते ऊंचा पुरुषार्थ। मामा बाबा आकर तुम्हारे वारिस बने, ऐसे नंबर वन बनने का लक्ष्य रखो। इसके लिए ऊंचे ऊंची सेवा करनी है। सेवा बिना तुम्हें ऊंच पद नहीं मिलेगा। बहुतों को आप समान बनाना है, दुखी मनुष्य को सुखी बनाना है। अविनाशी ज्ञान रत्नों को बुद्धि रूपी बर्तन में धारण कर दूसरों को दान देना है। आज का गीत, भोलेनाथ से निराला कोई नहीं। ओम शांति। अब बच्चे तो पहचान गए ना कि हमको बाप अथवा माता पिता सिखलाने वाले हैं। इस समय हम स्टूडेंट बन करके उनका सामने बैठे हैं। बच्चों को ही इस खुशी में रहना है। अभी तो हम बेहद के बाप के बने हैं ना, बाप का बन गया एक बाबा दूसरा ना कोई। प्रतिज्ञा भी बच्चे करते हैं, बाबा अभी हम आपके ही है और किसी का बात नहीं सुनेंगे। हम हैं ईश्वर के, अब असुरों के संबंध में हम नहीं हैं। हम आसुरी मत पर नहीं चलने वाले, नहीं चलने वाले। आसुरी मत किसको कहा जाता है वो भी हम समझ लिया। जो श्रीमत पर ना चल आसुरी कर्म करते हैं, जो सोच में आते हैं वो कर्म इंद्रियों तक ले आते हैं। एक है ईश्वरीय कर्म, दूसरा है आसुरी कर्म। ये बात कोई भी नहीं जानते कि आदि सनातन देवी देवता धर्म कब और किसने स्थापन किया था। और सभी धर्म वाले अपने अपने धर्म को अवश्य जानते हैं। सन्यासी कहेंगे ना, हमारा धर्म शंकराचार्यों ने स्थापन किया, देवी देवता धर्म तो अब है ही नहीं, तो बताए कौन? दुनिया में इतना बड़ा प्रश्न, लेकिन उत्तर देने वाला कोई नहीं। साधु संत लक्ष्मी नारायण आदि का कोई को पता नहीं, उनका बायोग्राफी क्या है, बाप को ही नहीं जानते तो बेमुख हो गए ना। तो ये भी ड्रामा में नोद है, भूल होगा तो परमात्मा आएंगे भूल को अभूल बनाने के लिए। अभी तुम बच्चे जानते हो, बेहद का बाप आकर हम बच्चों को फिर से राजयोग सतयुग के लिए सिखाते हैं। तुमको वैकुंठ का मालिक बनना है, है ना? कृष्णपुरी में जाना है, ये तो कंसपुरी है। कंस और कृष्ण इकट्ठे नहीं हो सकते। अब तुम बच्चों को फकुर होना चाहिए कि हमको अब परमपिता परमात्मा सहज राजयोग सिखला रहे हैं। बाबा कहते बच्चे, हम परमधाम से आए हैं, पुरानी इस रावण की दुनिया में, पुराने शरीर में, ब्रह्मातन में। जैसे मनुष्य पितृ खिलाते हैं ना, तो वो आत्मा पुराने शरीर में आते हैं।
उनको लिए पुरानी दुनिया नहीं कहेंगे, हमारे लिए कहेंगे। हम इस पुरानी दुनिया में आते हैं नई दुनिया बनाने के लिए, पुराने शरीर में आते हैं, फिर उनको खिलाते पिलाते हैं। यह रस्म रिवाज भारत में चलती आई है बरसों पहले। यह हुई भावना। कहते हैं हमारी पति की आत्मा इस ब्राह्मण का शरीर में आई, वो भावना रखते हैं। पति के नाम रूप को याद करते हैं, आत्मा ही आकर अंगीकार करती है। यह है यहाँ की रस्म रिवाज। लेकिन सतयुग में यह बात होती ही नहीं। फालतू खर्चा करना, धक्का खाना, यह भक्ति मार्ग की रस्म रिवाज है। भावना रखने से अल्पकाल का सुख सो भी बाप से ही मिलता, लेकिन ये परमानेंट सुख नहीं। बाप को भी दुख नहीं देता। मनुष्य तो ना जानते कारण कह देते, सुख दुख परमात्मा ही देते। बाप समझाते बच्चे ये खेल बना हुआ है, ड्रामा में ये खेल है। आधा कल्प आधा कल्प सुख है, आधा कल्प दुख है। जो देवी देवता धर्म वाले होंगे वही आकर ब्राह्मण बनेंगे। मालूम पड़ जाता है ना, तो ये हमारी कुल का है, इसने बहुत भक्ति की है। जैसे कोई बहुत अच्छा पढ़ता है तो पद भी अच्छा मिलता है, डिग्रियां मिलता है। वैसे जिन्होंने बहुत भक्ति की है, बाप आकर कहते हैं अब मैं उन्हों को भक्ति का फल देने आया हूँ। भक्ति का फल है ज्ञान, इस समय तुम्हें मिलने वाला। भक्ति में तो दुख ही दुख है ना, कितना भटकना पड़ता है। अब मैं तुमको सभी दुखों से दूर कराता हूँ। ये सुख देने वाला निमित्त तो मैं ही हूँ। अगर श्रीमत पले चलेंगे तो, नहीं चलेंगे तो सुख भी तुम्हें नहीं मिलने वाला। बाप को भी उल्टी मत नहीं देंगे। सम्मुख आकर श्रीमत देते हैं ना। मनुष्य बिल्कुल ही पतित बन जाते हैं माया के कारण। तुम जानते हो बच्चे, हम देवता बनेंगे, फिर आधा कल्प के बाद पतित बनना शुरू करेंगे जब द्वापर युग आएंगे। यो बाबा भी तो अनुभवी बुजुर्ग था ना, बारह गुरु किए थे, साधु संतो आदि सभी देखे हैं, शास्त्र भी पढ़े थे। बाप जरूर अनुभवी रथ में ही आते होंगे, कल्प कल्प आते होंगे एक ही तन में। उनको भी जरूर कोई हिस्ट्री होगा ना कि भगवान ने यो एक ही रथ क्यों लिया है। भागीरथ अर्थात भाग्यशाली रथ गाया हुआ है। कहते हैं भागीरथ से गंगा निकली, अब पानी की गंगा तो निकल नहीं सकती। आगे हम भी समझते नहीं थे। भाग्यशाली रथ तो यह ब्रह्मा का हुआ ना, अभी हमें समझ में आया। जिसमें परमपिता परमात्मा आता, आता है, ये ही भाग्यशाली रथ है, भागीरथ है। मनुष्य तो मोच जाता है, किसको क्या कहे किसको क्या कहे। इस ब्रह्मा में कैसे आएंगे? मनुष्य बहुत तर्क करते हैं।
तुम इस मनुष्य को ब्रह्मा कहते हो, यह प्रश्न भी पूछेंगे। ब्रह्मा तो भगवान है, सूक्ष्म वतन में रहने वाला, तुमने फिर मनुष्य को ब्रह्मा बना दिया है, ऐसे ऐसे कहेंगे, तुम्हें बहुत उल्हना देंगे। तो ये तो उन्हों की कल्पना है। ब्रह्मा विष्णु शंकर यह कहाँ से आए? अरे उनको समझाना है। प्रजापिता ब्रह्मा के मुख से ब्राह्मण पैदा हुए, सो तो यह होंगे ना, जब होंगे तो इस समय ही होंगे। तो कभी हुआ था, अभी इस समय है। जो कुछ हो चुका है सो तो फिर भी होगा। मुसलमान कैसे आए, क्या क्या हुआ, यह सब फिर भी होगा। तुम ड्रामा के राज को जानते हो और कोई नहीं जानते। वो तो कह देते हैं ड्रामा की आयु लाखों लाखों वर्ष है, यह गपुरा मारते हैं। फिर कहते प्रलय भी होती है। अब श्री कृष्ण अगर आएगा तो भी सतयुग में आएगा ना, तो ये तो क्या दिखा दिया, उसको फिर द्वापर में क्यों ले गए हो? प्रलय तो कभी होता ही नहीं। गाते भी है ना, पतित पावन आओ तो जरूर पतित दुनिया में आकर पतितों को पावन बनाएंगे ना। तो ये तो विवेक कहता है, लॉ कहता है। बाबा कहते हैं मैं आता ही एक बार हूँ पतितों को पावन बनाने, इस समय संगम पर कलयुग का अंत और सतयुग का शुरू में मैं ज्ञान सागर ही सृष्टि के आदि मध्य अंत का राज समझा सकता हूँ। पुरानी दुनिया को नया कैसे बनाता हूँ, सो बैठ बच्चों को समझाता हूँ। वो हद के घर की बात होती है, यह है बेहद की बात, घर की बात। बाप का तो प्यार रहता है ना बच्चों पर, बाबा का बहुत नाज है, बहुत प्यार है, तब तो भक्ति मार्ग में भी इतनी मदद करते हैं। मनुष्य तो कर ना सके, ये मनुष्य का बस में नहीं है, मनुष्य का काम नहीं है। कहते हैं ईश्वर ने सुख, सुख का जन्म दिया। किसके पास पैसे बहुत होते हैं तो कहते ईश्वर ने दे दिया, फिर वो ले लेते तो दुख क्यों होना चाहिए, दुखी क्यों होते हो, रोते क्यों हो? भगवान का दिया हुआ चीज भगवान ने ले लिया। और बाबा कहते बच्चे और कोई की बात ना सुनो, सिवाय एक बाप की बात सुनो। बाप सुख ही देता है, बाबा को भी दुख नहीं देता। बाप, टीचर, गुरु तीनों रूप में पाठ बजा करके तुम्हें सिखाते हैं, स्वर्ग का मालिक बनाते हैं। सदगति दाता तो एक ही है ना। अंधों की लाठी एक प्रभु पतितों को ही कहना चाहिए। पावन बनाने वाला एक प्रभु है। बाबा कहते हैं मैं साधुओं का भी उद्धार करने आया हूँ, मैं अजामिल जैसे पापियों का भी उद्धार करने आया हूँ। तुम सब ब्रह्मा कुमार कुमारियाँ हो ना। सतयुग में था पवित्र प्रवृत्ति मार्ग, अब हो गया है अपवित्र प्रवृत्ति मार्ग, जिसको विकारी प्रवृत्ति कहा जाता है। मनुष्य महान दुखी है, बात मत पूछो, त्राही त्राही करते रहते हैं, रोते पीटते रहते हैं। अनेक धर्म हो गया ना। सतयुग में था एक धर्म जो एक बाप ही स्थापन करते हैं। गीता में श्री कृष्ण भगवान वाचो लिख दिया है। यह है एकच भूल। परमपिता परमात्मा है निराकार, उनका नाम है शिव। वो हमारी मात पिता बंधु सखा। आत्मा का नाम एक ही चलता है, दूसरा नहीं पड़ता है। शरीर का नाम बदलता रहता है। एक शरीर छोड़ दूसरा लिया तो नाम बदल जाएगा। बाप का नाम एक ही शिव बाबा। बाबा कहते हैं मेरा तो एक ही नाम है, भल में इनमें प्रवेश करता हूँ ब्रह्मा में, परंतु शरीर का मालिक तो इस दादा की ही आत्मा है, जिसमें प्रवेश कर प्रजा रच रहा हो। प्रजापिता तो जरूर यह चाहिए ना, नहीं तो दुनिया को तमो प्रधान से सतो प्रधान कैसे बनाऊंगा। मनुष्य तो इन बातों को जानते ही नहीं। यो एक ही कॉलेज है जहाँ सब पढ़ते हैं, बूढ़े जवान सब पढ़ते हैं, मुरली सब जगह हो जाती है। फिर कोई की बुद्धि शतप्रधान है, कोई की शतो, कोई की रजो, कोई की तमो, कोई की तमो प्रधान। बिल्कुल ही साधारण धारणा नहीं होती तो उनके कर्म ऐसे ही ऐसे ठहरे, वो स्कूल का ही नहीं। बाप क्या करे, बाप तो तदबीर करते हैं, उसका तकदीर में नहीं है, तो सब तो एक समान हो भी नहीं सकते। यह ईश्वरीय कॉलेज है ना, ईश्वर पढ़ाने वाला एक है, जिनको पढ़ाते हैं वो धारणा कर फिर टीचर बनते हैं पढ़ाने के लिए। हर एक को देखना चाहिए मेरी शतप्रधान बुद्धि है, मैं मामा बाबा मिसल समझा सकता हूँ, इतना धारणा मेरे में आ गया। बाबा के पास तो सब सेंटर का समाचार आना चाहिए कि कितने स्टूडेंट्स रेगुलर आते हैं। जगदम्बा माँ भी तो बच्ची ठहरी ना, तो यो बाबा इस दुनिया का भी अनुभवी है। ड्रामा में मुख्य एक्टर्स देखे जाते हैं ना, तो बाबा ने यो भी तो यो भी रौत लिया है, जरूर कुछ तो होगा ना, विशेषता होगा, खूबियाँ होंगी। आदि देव ब्रह्मा का कितना नाम है देखो, मनुष्य नहीं समझते आदि देव किसको कहा जाता। वास्तव में आदि देव और आदि देवी माता पिता यो बन जाता है, यहाँ इस समय बनता है। फिर इसके मुख से सरस्वती माँ निकालती है, तो सब बच्चे हो गए ना, बाबा भी बच्चा है, मम्मा भी बच्चा है, तुम बच्चे भी ब्राह्मण बच्चे हो। यो कहते हैं मैं शिव बाबा का बच्चा भी हो तो उनकी बन्नी अर्थात युगल भी हो, क्योंकि मुझसे प्रवेश कर मेरे मुख से बच्चे पैदा करता है। कितना शुद्ध जन्म हमारा हो जाता है, मर्जीवा जन्म हमारा हो जाता है, कितनी गुज्झ बात है। शतप्रधान बुद्धि वाले ही अच्छा रीति समझेंगे। नंबर बार तो होती ही है। रॉयल घराने और प्रजा में तो फर्क पड़ता है ना। प्रजा भी अपने पुरुषार्थ से बनती और राजा भी अपने पुरुषार्थ से बनते हैं। बाप कहते बच्चे तुम अच्छा पढ़ेंगे तो ऊंच पद पाएंगे, वारिस जो बनेंगे तो वो तो अंदर रॉयल घराने में ही आएंगे, है ना। बाबा कहते हैं पुरुषार्थ करो, मैं तो आया ही हो राजाई पद देने के लिए, पुरुषार्थ करना है, हम माता पिता से स्वर्ग की बादशाही का वर्षा लेंगे, नहीं तो क्षत्रिय बन पड़ेंगे। स्टूडेंट खुद भी समझ सकते हैं। उन स्कूलों में तो कोई नापास हो जाता है, फिर पढ़ना पड़ते हैं।
यहाँ तो फिर पढ़ ना सके, समय चला जाएगा, संगम युग चला जाएगा, कोई ये आध्यात्मिक पढ़ाई नहीं पढ़ पाएंगे। नापास हुआ तो नापास ही रहेंगे, कल्प कल्पांतर का बाजी है। इसीलिए पुरुषार्थ पूरा करना चाहिए, गफलत नहीं करना चाहिए। बहुतों को आप समान बनाना है, यह है उचित ऊंची सेवा। दुखी मनुष्य को सदा सुखी बनाना है, अपना धंधा ही यह ठहरा। बाबा हमेशा कहते हैं बच्चे ऐसे मत समझो कि सिंधु में बहुतों ने घर बार छोड़ा तो हमको भी छोड़ना पड़ेगा, ऐसा नहीं। कोई को देख करके ये ज्ञान में नहीं तुम टिक पाएंगे। ये तो ज्ञान में ड्रामा में नोद है, बाकी भगाने आदि की कोई बात नहीं। भगवान बुरा काम थोड़ी ही करेंगे। यह है झूठे कलंक। जो विरोधी है ना, जो ट्रेटर है ना, तो ये तो शुभ कर्मों में वो बाधा डालते हैं। तुम बच्चे जानते हो पहले नंबर में यो मम्मा बाबा पद पाते हैं, तुम भी फिर मम्मा बाबा के तख्त पर जीत पाते हो। जो पहला नंबर होगा वो फिर नीचे उतरते आएंगे। बच्चे बड़े होकर तख्त पर बैठेंगे तो मामा बाबा सेकंड नंबर में चले जाएंगे। पहले पहले राजा रानी, फिर छोटे छोटे ही जाएंगे। तो पुरुषार्थ कर मामा बाबा के तख्त पर जीत पहनना चाहिए। अभी नहीं जीत पानी है, भविष्य तख्त पर जीत पानी है। मामा बाबा आकर तुम्हारा वारिस बने। बाबा बच्चों को कितने अच्छे रीति समझाते हैं। यह ज्ञान है जैसी पारा जो झट उड़ जाता है। अभी अभी बहुत नशा है, अभी अभी घाटा पड़ जाता है। कोई कोई पास तो जरा भी धारणा नहीं है, वंडर है ना। अभी तुम बच्चों को निश्चय है, यहाँ तो निराकार भगवान पर आते हैं, श्री कृष्ण नहीं भगवान बच्चा है ना। भगवान को तो तुम शरीर दे नहीं सकते। शिव भगवान बच्चों कृष्ण के शरीर से ऐसा भी ऐसा भी तो लिखा हुआ नहीं है। यह है भगवान वाचो जो इस समय डायरेक्ट परमपिता परमात्मा ब्रह्मा तन में आता है। बाबा कहते हैं पहले पहले यह दिल में आना चाहिए, बाबा हमको बेड पर आते हैं। बाबा अक्षर आने से वर्षा याद आना चाहिए। जितना हम पढ़ेंगे उतना स्वर्ग में ऊंच पद पाएंगे। जितना बाप को याद करेंगे तो विकर्मों का बोझा खत्म होगा। ये तो साधारण बात है। याद करने से बुद्धि सोने का बर्तन हो जाएगा। दान करते रहेंगे तो धारणा होती जाएगी। धन दिए धन ना खोटे, बाप तुम पर राजी होगा। तुम ब्राह्मण अब अविनाशी ज्ञान रत्नों का दान करते हो। वो शास्त्र जो सुनते हैं तो उसको ही ज्ञान समझ समझते हैं। वो समझते हैं यही लाखों की मिल्कियत है, परंतु है कोरी की। इसलिए बाबा कहते हैं बच्चों की दिल में आना चाहिए ना, हमारे बाप शिक्षक है, सदगुरु भी है, साथ ले जाने वाला बाबा ने अभी वचन दिया है मुक्ति जीवन मुक्ति में ले जाएंगे। यह है गुप्त ज्ञान, ज्ञान अमृत। बच्चे स्कूल में पढ़ते हैं तो ब्रह्मचारी रहते हैं, अगर गंदे हो जाते तो पढ़ाई ठंडी हो जाती।
बुद्धि एकदम मलिन हो जाती। तो यह फिर है रूहानी विद्या। ब्रह्मचर्य में रहने बिगार धारणा नहीं होती। बाबा कहते तो अब अब तुम्हारा समय बीत चुका रहा है, अभी पढ़ाई करो, नहीं तो कल्प कल्प स्वर्ग के मालिक बन नहीं सकेंगे, अपने पुरुषार्थ से ही बनेंगे। बाप आशीर्वाद करे फिर तो सबको राजा बना देंगे, आशीर्वाद का कोई बात नहीं, अपने ऊपर कृपा करो, करो ये पाओ। बाबा कहते ये तो पढ़ाई है, पढ़ेंगे लिखेंगे होंगे नवाब, और रोलेंगे पिलेंगे बनेंगे खराब। अगर बुद्धि धक्के खाती रहती तो खराब हो जाएंगे। यह बहुत बड़ा कॉलेज है, नाम ही है ब्रह्मा कुमार कुमारियों का ईश्वरीय विश्वविद्यालय। ईश्वर का स्थापन किया हुआ है, ईश्वर को ही बाप कहा जाता, तो बाप ही बाप, बाप ही बाप, टीचर सदगुरु है। ये सिवाय तुम्हारे कोई भी समझते नहीं, ईश्वर को ही बाप कहा जाता है ना, तो बाप ही बाप, टीचर सदगुरु। सदगुरु के रूप में सभी को वापस ले जाने वाला। बाबा गारंटी करते हैं मैं सभी को वापस ले जाऊंगा। कहा जिसके लिए तुम आधा कल्प भक्ति करते आए हो मुक्ति धाम में जाएंगे, तो बाबा मुक्ति धाम ले जाएंगे। फिर जो श्रीमत पर चलेंगे वो वैकुंठ का मालिक अवश्य बनेंगे। अच्छा, मीठे मीठे सिकीलधे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को भी याद प्यार गुड मॉर्निंग, नमस्ते नमस्ते नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार नंबर वन, पढ़ाई को धारण कर दूसरों को पढ़ाने लायक बनना है, मामा बाबा समान सर्विस करनी है। नंबर दो, अविनाशी ज्ञान रत्नों का दान कर दुखी मनुष्य को सुखी बनाना है, पढ़ाई अच्छी तरह पढ़नी है। वरदान, साधना और साधन के बैलेंस द्वारा अपनी उन्नति करने वाले ब्लेसिंग के अधिकारी भव। साधनों को आधार बनाने के बजाय अपनी साधना के आधार से साधनों को कार्यों में लगाओ। यह है युक्ति का बात। किसी भी साधन को उन्नति के आधार नहीं बनाओ, नहीं तो आधार हिलने के हिलने से हिलने के साथ साथ उमंग उत्साह भी हिल जाता है, क्योंकि साधन को आधार बनाया ना, साधन को आधार बनाने से बाप बीच से निकल जाता है, बाबा नहीं रहता, मदद नहीं करता, इसीलिए हलचल होती रहती है। साधनों के साथ साधना तो होनी ही चाहिए। हर कार्य में बाप की ब्लेसिंग का अनुभव करेंगे। अगर उमंग उत्साह भी कम नहीं होगा। आज का स्लोगन, अगर मगर के चक्कर से न्यारे बनना है तो बाप समान शक्तिशाली बनो। ओम शांति।